कि नमस्कार दोस्तों डीवी डायलॉग में आप सब का स्वागत है चार एकतीस मई से राहूर गांधी का अमेरिका दौरा दस दिन का शुरू हो रहा है और चार तारीक को जैसी खबरे आ रही है कि चार तारीक को वो मेडिसन स्क्वाइर गार्डन में एक सब्सक्राइब करेंगे और इस दस दिन के दौरे में बहुत लंबा चौड़ा उनका प्रोग में करनाइद के बाद सीजे वो अमेरिका जा रहे हैं हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए सैम पिटोडा जी है और सैम पिटोडा जी ओवर सीज कॉंग्रेस के चेर्मिन है और आप लोगों को बता दें कि सैम पिटोडा जी इस वक्त 81 साल के हैं और भारत में संचार करांटी के जनक माने जाते हैं मुझे याद है कि सी डॉट एक्स्चेंज इन्हों ने इनोवेट किया था उस जमाने में स्टाउजर या बेल्जियम से टिक्नोलोजी आई थी वो थी हमारे पास तो उसने गाउं गाउं में टेलीफोन सैंप टोडा जी के इनोवेशन ने पहुचा दिय थे राजीव गांजी के समय तो सैंप टोडा जी आपका बहुत स्वागस है तन्यबाद सैंप टोडा जी बात चीत राहूर गांजी के विदेश दोरे पे क्योंकि आप ओवर सीज कॉंगरेस की चेर्मेन हैं आप और्गनाइस कर रहे हैं सब इंग्लेंड की विजिट भी य यह भारत जोड़ो यात्रा के बाद यूके की विजिट हुई और करनाटक की जीत की खबर आने के बाद अमेरिका की विजिट हो रही है तो क्या यह आप मौके देखते हैं कि अच्छा मौका है तब विजिश यात्रा की करवाई जा राहूल गांदी की नहीं ऐसा नहीं है बिकॉज बहुत सारी चीजे टेक्स लॉट अफ टाइम टू प्लान यह एक-दो विक में प्लान तो हो नहीं सकती है सो तीन-चार महने पहले इस पर विचार किया जाता है उसके बाद एक-दो महने उसे प्लानिंग में लगते हैं अभी भी यूएस की विजिट फर्म अप नहीं हुई है पहले तो यह दस दिन की विजिट नहीं है वो करीबन पांच-छै दिन की विजिट है क्योंकि उनको भी उतना टाइम मिलना चाहिए लेकिन हम जब भी बाहर जाते हैं तब कोई कोर इवेंट एंकर इवेंट रहता है जैसे लंडन गए तब केंबरीज उनिवर्सिटी का लेक्चर था और चैटम हाउस का लेक्चर था इस वक्त अमेरिका आने के लिए स्टैंफर्ड उनिवर्सिटी का लेक्चर है जिसका इंविटेशन दो तिन महिलें से पहले आया था पित्रदा साथ यहां जो मीडिया में खबरे हैं वो दस दिन के टूर की है यह भी है कि चार मई को चार जून को सारी चार जून को वो मैडिसन स्क्वाइर गार्डन में भी पांच अजा एनराइस को संबोजित करेंगे ऐसी खबरे भी है तो पुरा डिटेल प्लान है क्या डिटेल प्लान अभी बना नहीं है तो यहां किसी की स्केजूल होती है तो बदलता रहता है समझें लेकिन मैं आपको यह कह दू के दस दिन का प्लान नहीं है आप यह कह रहे है कि वह भी अभी प्लानिंग स्टेज में है क्यूंकि इतनी बड़ी मीटिंग प्लान करने में बहुत सारी चीजे एक साथ आनी चाहिए जैसे जैसे चीजे फिक्स होती जाएगी वैसे जैसे वी विल डिसाइड में चीज जो भी फिक्स है वो है का इंटरैक्शन इसन ब्लिद्व हुषार फिक्स है और नियोंड बी जैंगे वो भी फिक्स है लेकिन रह जगा क्या करना है कॉन करेगा यह भी अ sahb पित्रदा सब्सक्राइब यह जो दिन में सामने आ जाएगा आप कह रहें कि इनिवर्स्टी और स्टैन्फोर्ड वाला पक्का है और मेरिया से इंट्रेक्शन होंगे वो पक्का है यूके में जो विजिट होई वह बहुत विवार्दित हो गई यहां पर और देखें इंडिय किया जाता है समझे उन्होंने जो कहा लंडन में उसको जिस तरह से प्रेजन्ट किया गया मीडिया में वो हमारी दुष्टी से अलग चीज है इंडियन मीडिया चीजे अलग तरी से से देखती है not all मीडिया थोड़े से में मीडिया मैं आपका एक इंट्रिवू देखा था पितोधा साब और वो इंट्रिवू लेने वाले जो सज्जन्ट थे वो खुद भी Cambridge University के पढ़े हुए हैं यहां तक मेरी जानकारी है तो क्या उन्हें भी समझ म नहीं आया कि राहूल गांदी ने चैंतम हाउस में बोला कि वह भाषर तो मैंने भी सुना था तो तो वह आप से सवाल है जो सवाल वह आप से पूछ रहते मेरा पूछना यह कि क्या उनको भी समझ में नहीं आया इंडिया में लोग पढ़े लिखें लोग हैं तो उनको बन नहीं है आप फैक्स देखिए पहले कि हम अगर जाके परदेश में कुछ कहें इंडिया के बारे में हमारी दिस्ट्री से वो बहुत नॉर्मल चीज है आप हमें देश द्रोही नहीं कह सकते हैं लेकिन आप बोलें पढ़े हो लिखे हो कोई फरक नहीं पढ़ता आपको बोलना है तो बोल देते हैं आप उसमें पढ़ लें ठीकर से क्या सबद है दूसरा कि वी आरे वेरी लार्ज कांट्री देमोक्राटिक कांट्री एंड वी हवा मॉरल रिस्पॉंसिबिलिटी टू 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 ग्लोबल कमिनिटी तो हम इंग्लेंड में जाके और अम अगेंस बोलते हैं सरकार के अगेंस बोलना अलग चीज है सरकार इंडिया नहीं है आप समझेए ये जी सरकार एक छोटा सा पीस है इंडिया का सरकार के अगेंस बोलना वो अपोजिशन का कामी है कुछ गलत लगा उन्हें तो बोलेंगे लेकिन अगर मीडिया ऐसा प्रेज हो कोई फरक नहीं पड़ता ना तो इसको तो साब आप से क्योंकि आपने इतना लंबा दौर देखा और राजी गांजी के समय से आप है तो बिसिकली आप टेक्नो क्रेट और इनोवेटर और इंजिनियर लेकिन आपका राजनीती में काफी एक पहर राजनीती में रहा है हैं चाइना में जाके कि पिछले जनम का कोई ठीक है वो मीडिया के लिए बराबर है और और राहूर गांधी जा रहे हैं वो भी मोधी सरकार पर हमला कर रहे हैं तो यह विदेश की जमीन राजनीती का खाड़ा क्यों बन रही है पहले को ऐसा नहीं होता था नहीं है वो रा राजनीती का खाड़ा बताते हैं समझे पहला तो देखिए प्राइम मिनिस्टर परदेश जाक के देश के अगेंस कुछ कहे और ऑपोजिशन के अगेंस कुछ कहे वो देश के प्राइम मिनिस्टर है हमारे सब के प्राइम मिनिस्टर है को भी पार्टी के होग कोई फरक नह बोलते हैं तो आपको यह डिफ्रेंट समझ दा है हम समझते हैं क्लियरली और आप ना समझे तो हम आपको बदल नहीं सकते हैं ठीक ना करनाटका में बहुत अच्छे जीत हुई आपकी तो जो अनलाई तब का है वो इसको कैशे देख रहा है करनाटका इलेक्शन सबके लिए इंपॉर्टन था एन आर आई प्रोपिलेशन में करनाटका के बहुत सारे लोग हैं मिडलीस में हैं यूरोप में हैं अमेरिका में हैं आस्ट्रेलिया में हैं वो सब करनाटका इलेक्शन को ध्यान से देख रहे थे बहुत लोग ऐसा मानते हैं कि यह कुद भी ए टुर्णिंग पॉइंट बट हम मानते हैं बहुत सारा काम आगे पड़ा है इस जीत से आप सांती से बैठ नहीं सकते अभी तो थ्री स्टेट इलेक्शन के आएंगे उसके बाद 2024 का इलेक्शन है रास्ता बहुत कठीन है सफर इतनी सीधी नहीं है करनाटका की बात आये तो पुछ रहता हूं कई मैं पढ़गा था कि कोई एक एक आप आप लोगों नहीं बनाया और करनाटका के एलेक्शन के लिए और इंडियन की मोनिट्रिंग के लिए बनाया वो क्या है मुझे इतना डीटेल पता नहीं है I don't know anything about एप People talk about EVM all the time हमने हमारे विचार EVM के बारे में बताये हैं हमारे विचार clear है और इलेक्शन कमिश्नर पे हम सब को विश्वास है तो हम देखेंगे इलेक्शन कमिश्नर क्या करते हैं जी तोड़ा आगे महते हैं क्योंकि इंडिया अमेरिका रिलेशन्स तोड़ा टॉप सी तर्वी वेजर में है राहुल गान जी के इमिडियेट बाद यानि कुछ हफ्तो बाद ही प्रधान मंत्री मोदी भी अमेरिका की यात्रा पर होंगे जो बादन के नियोते पर अभी रिलीजियस फीडिम कमिटी की रिपोर्ट आई है सैम साब और तो रिपोर्ट बहुत कड़े शब्दों का इस्तमाल कर रही है बहुत पिछले पिछली रिपोर्टों में इस तरीके के स्पेसिफिक इंस्तांस नहीं थे जैसे की गुजरात मे प्लेन को पूलिसमें द्वारा माइनॉर्टी के लोगों पर हमला या बिल्की जबानों के जज्जमेंट पर या बहुत सारे ऐसे मामलों पर जो हिजाब ही कॉंट्रोवर्सी वह उस पे भी बहुत डीटेयल रिपोर्ट आई है और उस पे स्टेट डिपार्टमेंट का भी म जो कि पहले वह बड़ा इक नूट्र स्टेट्मेंट आया था कि वी आर अब्जर्विंग देस और वगारा अब वह कह रहे हैं और सेक्रेटरी बिलिंकें और डोनाल लू एस्टेन सेक्री जो हमारे वीजन के इंचार्ज हैं बुस्ट हो बाइड इस अडिमस्टेशन में उ अर जब वाइट हाउस में जायेंगे और बादकीत होगी तो यह रिपोर्ट क्योंकि वह कह रहे हैं कि वी आर से इंगेजिंग इंडिया हम बादचीत कर रहे हैं उद्दों पर तो क्या यह टेबल पर यह रिलिजिजिस फीडम रिपोर्ट रखी जाएगी आएगी बादच गई है, वो हम सब देख रहे हैं, देश में. हमें पता है कि क्या हुआ आखरी नौ साल में, सकता है कि अपटना समने, वो पोरा advice पॉलिटे ठोड़ारी पॉलिट्स, इस बदोटवनिश्पिक मीनरी गिया आखरीफ दिखोलिटी अमें। अभी तंटे विसफ्द्देट वीडा के इसविए थाज़ चिडता हैं, being noticed now by the world. World is noticing के Indian institutions are not as independent as they used to be. Whether it is judiciary, ED, income tax, police or even universities. Everything is colored with Hindutva narrative. So, यह सब अब लोग नोटिस करते हैं. दूसरा, civil society, NGOs are also being harassed in the name of foreign exchange violation, income tax rate. लोगों ने बोलना बंद कर दिया है. लोग गबड़ाते हैं. एक फियर खड़ा किया गया है, जिससे लोग अपनी बात जैसे democracy में represent कर सके? वैसा नहीं करते हैं. अभी हमने एक किताब देखी, जो डॉक्टर प्रभाकर ने publish की है. वो किताब में बड़ा सिंपल डिस्क्रिप्टिन दिया गया है कि इंडिया में क्या हो रहा है. अब ऐसा है अभी एक गुरूप मानता हिए सच है, दूसरा गुरूप मानता हिए सच नहीं है. So you need independent observation and the report from the US, I believe is more of an independent observation. यह report serious है, global community इस पर ध्यान देगी और हमें भी ध्यान देना चाहिए. तो प्रिटोड़ा सहब सिर्फ ध्यान देने से बात नहीं बनती न. इस पर क्या जब तक international community जब क्योंकि जो क्या Biden administration कह रहा है और एक बार नहीं, दो बार कह रहा है. डोनाल लू दो बार भारत आ चुके हैं और भारत से लोटने के बाद उन्होंने entry move में कहा कि वो engage कर रहे हैं भारत आने के बाद कहा और अब report में state department का statement आया. उसमें भी का engage कर रहे हैं तो engage करने का मतलब क्या हुआ? वो तो state department को decide करना होगा. इंडियन government के साथ बात होगी, तब वो decide करेंगे. वो तो मैं कहीं नहीं सकता, मैं इतना कह सकता हूँ कि report है, वो बड़ा serious report है. जब मैं कह रहा हूँ ध्यान देना चाहिए, इसका मतलब यह है कि we have to act. We have to be sensitive. In the country, we have to create environment for peace and prosperity. We have to respect our diversity. We have to be more inclusive. We have to be more tolerant, respectful of others. If somebody is eating beef, that's their privilege. As an example I am giving you. Okay, who am I to tell them in democracy that you should eat this and you should not eat this? Fine, you can decide on your own personal preference. That's a different issue. Who am I to tell you whether you should wear hijab or not? Let there should be public discourse, discussion and that's what democracy is all about. Democracy is top down. It is about bottom up conversation. भारत का सम्विधान इसकी इजाज़त देता है. बिलकुल. पिटोड़ा साब वो खबरों की तरफ में आपका ध्यान और आपका रियक्शन चाहता हूँ. और जो मैंने पढ़ी यहां भारत में रेकर. एक खबर मैंने निवाक टैंक्स में पढ़ी. और वो खबर तस्वीर क के साथ पढ़ी कि मैन हेंटन इलाके में बुल्डोजर की मोदी साहब और योगी साहब का पोस्टर लगा के परेट निकल गई. कस्वीर के साथ निवार्क टैंस में मैंने वो खबर पढ़ी भारत में. दूसरी खबर मैंने पढ़ी अभी रिसेंटली डिली मेर में और जिसम का तालुक था. अब अब जो विजयष में जो सरकारे हैं, जो उनके विदाख हैं, जो सरकारे हैं, उनका मीडिया है, उनको भारती मीडिया की रिपोर्टों जर्वादि निए उनके देश में ये पहुंच गई बीमारी. उनको अपने आपकोंदे साम में दिख रहा है. क्योंकि हमारे महां in US, there are over 500 people of Indian origin, उसमें से बहुत वाले, बहुत टेंपल वाले हैं, देखिए हम जब शिकागो में आये 1964 में, एक भी हिंदू टेंपल शिकागो में नहीं था, मॉस्क भी नहीं थी और टेंपल भी नहीं थे, पचास साल में और साट साल में करीबन, शिकागो में 20 टेंपल हैं, मॉस्क भी बहुत बढ़ गई, तो यहां भी हिंदू population is visible, they are more into religion than their counterparts in India, they believe this is the way to teach their children के हिंदू धर्म क्या है, और वो सब मानते हैं क्या हो रहा है गवर्मेंट में, इन सब लोगों को अमेरिका में democracy चाहिए, अमेरिका में freedom चाहिए, अमेरिका में independence चाहिए institutions का, लेकिन जब इंडिया में नहीं है, तो यह कुछ नहीं बोलते हैं, तो यह double standards है, तो वो लोग आते हैं, ट्रेक्टर लेके, वो लोग आते हैं तिला लगाके, वो लोग आते हैं जण्डा लेके, तो ठीक है, यहां democracy है, you can demonstrate. Sam sahab, Petroda sahab, आप उसी सिकागो बे रहते हैं, जहां 1893 में विवेकार लंद ने हिंदू धर्म को इंट्रडूउस हिए था, और एक बहुत खुन मदिस्टीच उनकी, my brothers and sisters of America, America के मेरे भाईउं भेहनों, अतारियां बजी जी कई मिनट चक वहाँ पे, जो धर्म और अब जो आप जिन मंदिरों की आप बात कर रहे हैं, उसमें अंतर क्या आया है, जो मैं यहां से देखता हूँ, वो अंतर ही आया है कि बहुत सारी जो कुरीतियां है, वो भी चली गई वहाँ पे, सच है, आपकी बात सच है, वहाँ पे अब गूगल को और फेस्बुक को कास्ट क्या होती है, उसका संसिटाइजेशन करना पड़ा है, उसके बारें बताना पड़ा है, लेक्चर कराने पड़ा है, एक्वालिटी लैप्स के लोगों को बुला बुला के, यह जो नया समाज ह का, इसको आप कैसे देखते को यह आप में लंबा समय बिताया है वहाँ पे, देखिए अभी कैलिफोर्निया में एक नया लोग आया है, for the first time in the history of America, caste has put into a law, that you cannot discriminate against caste, caste तो पहले थी ही नही यहाँ पे, अभी सुरू हुआ है यह यह दिस्कुशन, तो हमें भविश्य के बारे में सोचना है, वर्तमान के बारे में नहीं, बूतकाल के बारे में नहीं, हम हमारे साथ बूतकाल के baggage उठा के ले आये हैं, हमारा बूतकाल बहुत रिच है, हिंदुस्तान की हिस्ट्री, कल्चर, मुजिक, बूतकाल के लिच है, लेकिन उस पे बहुत सारा जैसे पंड़ी जिन आता, उस पे बहुत सारा डस्ट लगा है, कलना है, लेकिन हम वो डस्ट को आगे ले जाते हैं, हमें उसको साफ करके जो अच्छी चीज़ है, जो स्वामी विवेकानन ने कही थी, उसको बहार लाना है, उसकी वज़ा हम जो कच्रा उसके साथ है, उसको भी बाहर ले जा रहे हैं, तो हमें सोचना है कि हमारे देश में मुस्लिम आए, बिटिश आए, फ्रेंच आए, इरानियन आए, सब आए, और हमने सब को आवकार दिया, घर दिया, आबादी दी, और हम सब से हिल मिलके रहे, हमारी ब्यूटी वही है, कि हम सब को एक्सेप्ट कर लेते हैं, पितोधा साथ, आप इस नियम की बात करने हैं, कलिफोर्निया की, वो कलिफोर्निया स्टेर युनिवर्सिटी में जातिगत भेदबाव को रंद भेद के साथ जोड़ते हैं, पिते हुए एक नियम बनाया है, जिवर्स्टी की एद्मिर्स और रिकूट्मेंट को लेकर, और कलिफोर्निया स्टेर की जितनी इनिवर्स्टी हैं, उनमें ये लागू हो गया है, जो खबर में हम पड़ा यहाँ, क्या ये जो कामून बनाना पड़ा वहाँ पे, कलिफोर् आपकत नहीं है। वो हमारे लिए सच्चा हिंदु धर्मा है, लेकिन हमने उसका उल्टा मिनिंग किया है। कहा है कि हम इंदु हैं, बाकी सब हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। वो तो कैसे चल सकता है। इंडिया is for everybody. अब केराला जाइए, क्रिस्चन्स हैं, मुसलिम्स हैं, इंदु हैं, जूज हैं, सब साथ में रहते हैं। अगर हम peaceful existence पर ध्यान नहीं देंगे, तो हमारी economy पे effect होगी, हमारी peace, security, safety पे effect होगी। अभी तो मुद्दा में है unemployment, मुद्दा में है growth, मुद्दा में है गरीबी, food, education, health, यह सब में मुद्दे हैं। में मुद्दा धर्म नहीं है। लेकिन धर्म पे ज्यादा बाते होती है। अभी करनाटका में करनाटक के चुनाव में यही मुद्दे जीते हैं पतुदा साब अभी तो अभी पांच दिर पहले की बात है। एक मैं आप पुछना देखे पतुदा साब की आप अमेरिका में हैं और बहुत सारी लोगों से मिलती होंगे। आप टेक्नोक्रेट भी हैं तो टेक्नोलोजी के कम्यूटी में भी आपका उपना बैठना होगा। राहूल गांजी के खिलाब एक बड़ा केंपेंच चला। दस साल वो केंपेंच चला। और उनको राहूल गांजी को के खिलाब उसको उनको एक नॉन सीरियस पॉलिटीशन बनाने का और ऐसा केंपेंच चला। वह केंपेंड में अमेरिका की अमेरिका की टेक्नोलोजी कंपनियां भी शामिल थी या उनका इस्तमाल हुआ और अभी में बहुत स्पेसिक आपको बता जूँ कि भारत में फेस्बुक का जो हैड है पॉलिसी हैड वो नरेंद मोधी जी के प्रचार में डिजिटल टीम में थे 2014 के इसके पहले यहां पर थी आखी दास पॉलिसी में फेस्बुक की वह भी उनका भी सौट कॉणर बीजेपी से था हमें अब पता है फेस्बुक को वाट्सैप दोनों ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया इस पूरे कैंपेंड में नफरत के कैंपेंड में भारत में जो समा को बाटने का यह दोनों काम अमेरिका की टेक्नोलोजी कंपनिया कर रही है और वो तमाम सारे ऐसे फेस को ब्लॉक नहीं करती है उनके खिलाब कोई कारवाई नहीं करती है क्या आप वहां पे ओवर सीज कॉंगरेस की तरफ से इंगेज करते हैं क्या राहुल गांजी कि वो तो खाली पैसे का ध्यान देते हैं उन्हें कोई अथिक से मतलब नहीं है हम तो बड़े क्लियर हैं देर फोकस इस ऑन प्रॉफिट एंड पावर नॉट ऑन पीपल और प्लानेट हम कहते हैं रहते हैं सब जगा जैसे ही बीजेपी पार में आई पहला काम क्या किया कि 75 साल तक किसी ने कुछ नहीं किया 75 साल तक कोई काम देश में नहीं हुआ तो पहला काम उनका ये था कि क्रेडिट सब हम लेंगे और अभी तक जब हुआ है उसको हम नलिफाई कर देंगे मीडिया ने उनको साथ दिया वो कहते रहे कि इंदिया में कुछ हुआ ही नहीं अब आप देखिए कि जब हम इंडिपेंडन हुए लिटरसी 10 टू 12 पसंद थी लाइफ एक्सपेक्टन्सी 54 और कुछ थी अब कहां हो गए देखिए कहां पहुँच गए लिटरसी में लाइफ एक्सपेक्टन्सी में तो हमने बहुत सारा किया अटोमिक एनरजी, स्पेस, ग्रीन रेवलूशन, मिल्क रेवलूशन, टलकाम रेवलूशन, आयाइटी, आयायायम, रिसर्च लबार्टरी, I mean, the amount of work we have done in 75 years is phenomenal. तो वो क्या कहा है कि कुछ नहीं हुआ, एक ये narrative है, दूसरा narrative ये है कि राहूल गांधी, गांधी फैमिल कॉंग्रेस पार्टी, is totally useless, इनको बद्दाम करिए, इनके पर केस डालिए, लोगां को कहिए ये तो क्रिमिनल है, ये बेल पे हैं, ये चोड है, कितना जूट बोलेंगे आप, सब जूट है, अब जूट को आप प्रमोट करते हैं, हेट को आप प्रमोट करते हैं, हम क्या कर सके नहीं नोबडी वास तो लिसन ना भी या नहीं हमारे पास उतना पैसा नहीं है अभी कि फेस्बुक को इतनी एड दें कि वो उनके अल्गोरिजम बदलते जाएं वो तो हने वाला नहीं है यह काम सब चल रहा है पैसों से आप जितनी एड देते हैं सिर्फ commerce नहीं है मैं सारी आप से डिसे Stark औरें करूंगा सिर्फ commerce मामला नहीं है देखिये 1 हमारे पास पास एक्ज़ांपल है कि किस तरीके से युरपेकंट यून्यान के आइंटी ट्रॉस्ट कमिशन ने इनके साथ बंग दिए ये अनको योड बेन समाज में उस तरीके की खुराह पात नहीं कर सकता है फेसबुक या कोई भी टेकनेंटल कमपनी भारत में यी मैं यह समाज को तोड़नेका समाज में नफ्रत भलाने का काम Facebook WhatsApp कर रहा है, यहां WhatsApp University के चुटकुले बनते हैं, तो मेरा आप से सवाल यह था, क्योंकि आप अमेरिका में हैं, क्योंकि आप टेक्नोक्रेट हैं, और आपकी बड़ी प्रेसेंस हैं, वहां के तमाम सिंग टैक में आप जाते हैं, कैमेरिका का मामला आप देख चुके हैं, कि किस तरीके से अमेरिकन इलेक्शन को फेस्बुक ने इंफ्लून्स करने कोशिस की, कितनी उनकी सिनेट और कॉंग्रेस में की कमेटियों के सामने पेशी कराई गई, आपकी एड़ोकेसी, क्योंकि राहुल गान जी को बदनाम किया, क्योंकि भारत के समाज को तोने काम करते हैं, तो क्या आप उनसे एड़ोकेसी आप कर रहे हैं, क्या फेस्बुक को आप कोई कहेंगे जाके वहां पर कोई मेमंटम देंगे, वहां के जो लॉइंफोर्सिंग एजनसीज है, सिनेट कमिटीज है, वहां पर रेप्रसेंटेशन देंगे, ऐसा कुछ है प्लान आपका? नहीं, तहीं हम बात करेंगे लोगों से वाशिंग्टन में, हम बात करेंगे ठिंक टैंक से, हम बात करेंगे लाउमेकर से, बताएंगे उनको हमारा व्यूज, लेकिन हम फेस्बुक को और दूसरी कोई कंपनी को memorandum नहीं देंगे. वो हमारा काम अभी नहीं है क्योंकि it is not going to be effective अभी. सम्झे? अमेरिका में still these big companies have a huge influence on Capitol Hill. So this may not be the right time. there will be time for that also. क्या इनके किलाव American agencies में law and forcing agencies में आप शिकायद दर्स करेंगे कि ये महारत के समाच को या आप पाटी को दर्स को पज़नाम करने काम करते ने भारत में? Yes. हम बताएंगे कि भई वी आर चंसर्न अबाट इट. हम बताएंगे कि भी देखिये हमारा accounts are not properly handled. For example, थोड़े बाद पहले YouTube में Rahul का account properly was not handled. So, we wrote to Facebook, YouTube and I believe they fixed it. Okay. So, we will take that at a personal level. We will discuss this rightfully so with the right people. Okay. But sending a memorandum to them during this trip is not the plan. Okay. अब है आप institutions की बात कर रहे थे पित्वदा साब. American Democratic Institutions की बात कर रहे थे. मैं एक किताब पर ला था Washington Post के पत्रकारों की लिखी हुई. I alone can fix it. और उसमें वहां के Chief of Defense Staff जन्रिमार्क मिले ये कह रहे हैं कि अपने military commanders को Trump के आखरी दिनों में कि आप लोगों ने America के सम्विधान की छपत खाई है. आप किसी एक व्रक्ति के गुलाम नहीं हो. आप America के सम्विधान की रक्षा करोगे और कोई political political party के या president के कहने पर आप में चलोगे आप president के नौकर नहीं हो. ये मार्क मिले ने एड्रेस किया उस किताब में आया. ये और फिर हमने देखा Capitol Hill पे क्या हुआ और कितनी जल्दी American system ने उसको रिस्टोर कर दिया. भारत के democratic institutions की अवियाब चर्चा कर रहे हैं. तो हम साब रोज सुबेश शाम देख रहे हैं. राहूर गांजी को पर्लिमेंट से बाहर कर दिया गया. उनको बोलने का मुकार ने दिया गया. सुप्रीम कोट के फैसले कैसे आते हैं. गुजरात में फैसले कैसे आ रहे हैं. देख रहे हैं. मीडिया के हालत क्या है. American institutions में क्या खुबी है और भारत को तो क्या सीखना चाहिए भारत के institutions को अमेरिका से क्योंकि आपका लंबा समयमा भीता है. बहुत इरह इंपॉर्टन प्रस्न आपने पुछा है. ये बड़ा ही इंपॉर्टन इस वक्त टामिंग वाइज कि अमेरिकन इंस्टिटुशन्स इंपॉर्टन इंपने कि अच्छूर्टन आपने कि ज्याएज ऑच्छूर्टन आपने कि अमेरिकत there said, no, I will not do it. You need that kind of courage, conviction, commitment to the constitution. अगर आप डरपोख हैं और आप अपने स्वांत के लिए सब देखते हैं तो you cannot be courageous and take a stand. यह इंडिया में बड़ा problem है ना आप किसी को भी खरीच सकते हैं थोड़े पैसों के लिए आप किसी को भी you know आप किसी के पीछे लगा देते हैं सम्टेक्स वाले मैं आपको एक सिंपल एक्जांपल दू परसनल एक्जांपल हमने पद्यात्रा की थी न्यू यॉर्क में छोटी सी संडे को पद्यात्रा की सब जगा निउस्पेपर में टीवी में आया मंडे मॉर्णिंग इडिये ने हमें इमेल भेजी इंडिया से मंडे मॉर्णिंग कि आप बताइए आप कॉंग्रेस पार्टी में क्या हैं कब बने तो हमने तुरंट दिखा उन्हें कि आपको क्यों जाने की ज़रुत है आप क्यों पूछते मुझे ये तो उन्हें ने फिर जवाब बहिया according to some rule 79 37 37 dash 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 I said look it don't mean anything to me इसका क्या मतलब है ये डराने की टेक्नीक है अब अच्छी तरह से लिखा होता मुझे कि पित्रणा साब हमें इतनी information आप से चाहिए I would have given it to him I have no problem I have no secret भई I think there should be some respect I'm a senior citizen I'm a person you can't just write to me a two-liner according to section 80 73 77 you may be the biggest boss in the government doesn't matter to me you may be writing on behalf of prime minister I as a citizen deserve respect ये तो लिख दिया जस्टमन में आया वो this is the problem with the institutions तोर्णा साब राहुल गांदी पर वापिस रॉटते हैं राहुल गांदी का पहले से बताएं कि मीडिया इंगेजमेंट क्या क्या है जितना भी इंगेजमेंट में फाइनल हुआ है वो क्या क्या है अमेरिका में देखिए अमेरिका में we will be addressing a group at Stanford which is open it will be broadcaster live आप ये समझेए कि सब interactions राजीव गांदी के बॉटन होते हैं राहुल गांदी के बॉट कास्ट नहीं होता है राहुल गांदी के बॉटकास्ट नहीं होता है कि एक ही direction, कि मैं आपको कहूंगा मन की बात, आप हमें कुछ नहीं कहेंगे, वो डिमोकरसी में कैसे चलेगा? डिमोकरसी इस आल बाट लिसनिंग. You can't tell me that डिमोकरसी इस आल बाट माइ अबिलिटी तो ब्रॉड़कास्ट. वो डिमोकरसी हमें मन्जू नहीं है. So, एक interaction होगा with media at Stanford. दूसरा होगा with all the NGOs and others in California. In Washington, there will be interaction with the think tank. We also hope to address press and have interaction with press. we want to be open, transparent and what Indian media will do is take something out of that, out of context, twist it, massage it to suit their interest and keep on rebroadcasting. That's okay. That's their privilege. I am not worried about that. But we have to tell the truth as we see it. We have to interact. So, Rahul Gandhi, पिटोला साब एक संदेश लेके UK गए थे और UK में उनका संदेश यह था कि Indian democracy is in crisis. महालाद के जो लोगतंत्र है, वो संकट के दौर से गुदर रहा है. अमेरिका आप राहूल गांदी अभी भी यह सच है और वो भी एक मेसेज रहेगा यहाँ पे. तो अमेरिका की दौरे पर राहूल गांदी का जो सिंट्रल मेसेज है वो क्या रहने जा रहा है? अबजेक्टिव क्या है? गोल क्या है? आइडिया है? आइडिया है मेनली तो है ओपन कॉन्वर्सेशन. आइडिया इस नौट तो हैव एक मैसेज यह रहे रहे तो ब्रॉड़कास्ट. यह माइंड सेट नहीं है हमारा. हमारा माइंड सेट है कि जो भी discussion में आएगा उसकी चर्चा होगी openly, honestly, we will represent our views. It will include employment. It will include inflation. It will include economy. It will include peace. It will include polarized politics. It will include discussion on institutions. All of these things will be discussed as people in the audience would want. यह क्या राहूल गांदी का कोई प्रपोज इंगेजमेंट, सेनेटर्स, कॉंग्रिसमेंट या मेंबर्स अपॉंग्रिस या फिर गर्वर्मेंट ऑफिशल से हैं यूँवेस में? अभी प्लानिंग चल रही है उसकी. मतलब राहूल गांदी, अमेरिका विजिट के दोरान, डेमोक्रेट और रिपब्रिकन सेनेटर से भी वहां मिलेंगे. वाशिंटन में जो भी बुलाकात होगी, वो करेंगे. अभी तो ओपन है. क्या ओफिशल से भी बुलाकात होगी, वाइडिन एडिमिस्टेशन के? देखेंगे. क्या होता है, क्योंकि वो टाइम भी जड़ा हॉलिडे का है, न? जी. पिटोटा सहब एक बात मुझे ये बिताईए कि आपने राहूल गांदी और राजीव गांदी, राजीव गांदी के साथ आपने कॉंगर्स के साथ अपने इनिंग की शुरुवात की थी. जब आपने सी डॉट इसकी में शुरुवात में चर्टा कर रहा था, लेकर आ है आप. और राजीव गांदी और राहूल गांदी के साथ काम कर रहे हैं. क्या similarities हैं और क्या differences हैं राजीव गांदी और राहूल गांदी में? देखिए, every human being is different. मैं जानता हूं कि हमारे जो sun हैं, वो हमसे बहुत अलग हैं. उनकी विचादारा, पचास साल के विचादारा की वजह से हैं. हमारी विचादारा असी साल के आदमी की विचादारा है. सो हम जब राहूल गांदी, राजीव गांदी के साथ काम करते थे, तब हम भी जवान थे, I was 40 year old, राजीव was about 40 year old also, तो वो टाइम अलग था, ये टाइम बहुत अलग है. उस वक्त, प्राइटाइज़ेशन की बात नहीं हो सकती थी. उस वक्त, change was very difficult. India was not where India is today, we didn't have enough foreign exchange, we were just coming out of green revolution, up to India has arrived. You know, we are a very powerful country with huge amount of, you know, security in terms of financial cushion we have prosperity we can feed 1.4 billion people and we recognize the role of private entrepreneurs and we recognize the role of you know technology and everything else in India so India is very different today so Rajiv Gandhi की जो स्टाइल थी is very different from Rahul Gandhi style and time Rahul Gandhi का भी एक तरह से अच्छा ताइम है because of technology, young population you know India's success story and all that on the other hand it's a very difficult time because of the polarized politics जो राजीव गांदी के टाइम में नहीं था तो आप कह रहे हैं कि राहूर गांदी में जादा चैलेंजस अपने प्रोटिकल जीवन में फेस किये हैं राजीव गांदी को उतने चैलेंजिंग पीरिट नहीं मिला बिलकुल सच है उस वक्त तो हमें बहुत बड़ी मेजॉरिटी थी समझे चौनाव हाल भी गहते हैं कुछ भी बोल दीजिये आप प्राइम मिनस्ट भी कुछ भी मन में आया है वो ठीक नहीं है ना जूट बड़ा चलता है जोर से वहां पर एक आखरी सवाल आप से पूर्टना चाह रहे थे कि अभी आप कहले थे कि यंग इंडिया एस्परेशनल इंडिया इंडिया में आयटीज हैं टेक्नोक्रेट्स हैं बैंगलोर जहां अभी करनाटक में चुना हुआ वह हमारा आईटी हब है सारी बड़ी बड़ी आईटी कंपनीज हैं वहां पर और बहुत बड़ा एक एस्परेशनल यूज हमारे पास है फिर हमारे देश में इनोवेशन क्यो टो डिजिटल नोट बुक सेवंटीज में सेवेन्टीज एटीज में जब यह आई भी आई थी तो हां दिखाईये इसके बारे इम बताये थोड़ा बताये क्या है यह एक डायरी है यह वसक्ताने की थी 1974 में बताये यह है तास्यों की डायरी है ऐसे तुशिबा बनाते थे, टी आई बनाते थे, तब लोग बनाते थे, यह हमारी पैटन थी उस जमाने में, 75, 74 में, मैंने 90 के दर्शक में इसको इस्तवाल किया, कैसियों किया आती थी? हाथ, तो सो, I used to get royalty on it, ओके, और उसके बार हमने, मुबाइल वालेट जो आप देखते हैं आज, वो सब पैटन हमारी है, सब, 75 पैटन्स के 70 पैटन्स है, करीबन, ओके, लेकिन, वो तो एक अलगी काम है, वो टेकनिकल काम है, उसकी हम बाप से कर रहे हैं, सवाल मेरा वही था, सैम साब, कि अमेरिका में रहते हुए, आप ये सब कर पाई, इनोवेशन्स, सन 74 में आप ये डिजिनल डायरी बना पाए, भारत का जो एस्परेशनल यूज है, वो इनोवेशन्स में क्यों नहीं जाता है, क्यों हमारे देश में Twitter, Facebook, Google नहीं होता है, क् Microsoft यहां नहीं बनता है, क्यों हम केवल users हैं, importers हैं, बहुत important प्रस्ना आपने पूछा again, क्योंकि हमारे महां risk capital नहीं है, हमारे महां जो capital है, वो बड़े-बड़े plant में लगाते हैं लोग, जहां secured return है, secured asset है, नहीं विचार के लिए आपको risk capital चाहिए, क्या आप लगाईए 100 करोर, साइध कुछ नहीं होगा, अब दूसरा 100 करोर लगाईए, फिर भी कुछ नहीं होगा, तीसरा 100 करोर लगाईए, तो साइध एक लाग करोर बनेगा, वो जो risk capital चाहिए, वो नहीं है, एक चीज, दूसरा एक ecosystem और environment नहीं है, innovation का, सबको quick fixes चाहिए, सबको अभी अभी पैसा बनाना है, और सबको copy करके पैसा बनाना है, आप जितनी Indian company देखेंगे अभी, जो so-called unicorn है, वो इधर services business में हैं, और कोई western idea की copy करते हैं, फिर ये e-commerce की company हो, और food delivery की company हो, वो model अमेरिका से लिया, इंडिया में implant किया, और पैसे बनाया, उसमें innovation नहीं है, ज़रा ये दर्शिकों को हमारे समझाएए, कि रिस्क capital क्या है, जो अमेरिका में है, भारत में नहीं है, अमेरिका में venture capital लोग जो हैं, जिनके के पास बहुत सा आता है, जो लोगों ने बहुत ऐसा बनाया है, वो सोचते हैं कि 5% capital में डालते हैं, तो एक बड़ा pool बन जाता है, जिसमें millions and millions and billions of dollars are put in innovation, new ventures, research, सरकार भी बहुत पासा लगाती है research में, और private industry भी बहुत research करती है, इंडिया में देखिए, private companies कोई research नहीं करती, इसी भी private company के पास बड़ा research department नहीं आए, तो फिर कैसे research होगी, जिजे, यही मूल अंदर है, एक आखरी सवाल आपसे कि अब 2024 का election की तरफ सब मामला जा रहा है, और उसका महाल बन रहा है करनाटका की जीच से आपको एक अच्छा मैं कहूंगा कि एक शुर्वात मिली है, यहां से take-off point है, 2024 के elections के पहले मोजी साब भी की तमाम विदेश यात्राइं होंगी, अभी अमेरिका जा रहे हैं, और क्या रहूल गांधी की और विदेश यात्राइं आप लोगों ने प्लान किये हैं, उनका सजूर क्या है? करेंगे हमें जाना है, you know, Asia Pacific में, हमें जाना है फिर Middle East में, हमें जाना है Australia, हमें जाना है EU में, तो करेंगे दिरे-दिरे, उसका भी मौका आएगा, लेकिन 2024 is going to be very important for India, not just for Congress Party, it is extremely important for India, क्योंकि जो रास्ता हमने लिया है अभी, वो रास्ता हमें मजूर नहीं है, वो रास्ता बदलना है देश के लिए, अब वो तो लोगों को सोचना है, हम तो एक हैं, लगों हजारों करोन लोगों को सोचना है, यह रास्ता सत है, और यह रास्ता गलाएं, राहुल गान्दी के विदेशों में इंगेजमिन्ट से, विदेशों के दौरों से, वहां की यूनिवर्स्टी या पार्लिमेंट में बात करने से, यह कैसे अच्छी का, जो अब बात आप कह रहे हैं कि, हम बाहर इसलिए जाते हैं, कि हमारे जो एनराइज हैं, पचीस मिलियन, वो अभी भी देश में कनेक्टेड हैं, वो पैसा देश में वापिस बेजते हैं, उनके रिलेटिव्स हैं, और उनकी आवाज देश में सुनी जाती है, यह एक का कारण यह है कि, जब हम परदेश जाते हैं, और जो हमें मीडिया एक्सपोजन मिलता है, वो देश में नहीं मिलता, आपने हमें जो मौका दिया, यह बात करने का, वो नैशनल टिवी हमें नहीं देगी, कभी नहीं देगी, समझे, क्यूंकि हम उनके लिए इंपॉर्टन नहीं है, यह बड़ी-बड़ी मीटिंगे होती हैं देश में, यह यूनकलेव होता है, यह होता है, वो होता है, हमें कोई नहीं बुलाता, क्यों, ऐसा क्यों है, आपको सुचना है न, हम तो, देखिए हम नैशनल नॉलेज कमिशन के चैर्मेन थे, पांच साल चैर्मेन थे, नैशनल इनोवेशन कांसिल के, और नैशनल नॉलेज कमिशन में के, कोई भी एक बड़ा इवेंट, जो बड़े-बड़े रिच मीडिया कर, किसी ने कभी सोचा ही नहीं ऐसा, कि यह इंपॉर्टन है, मुझे बहुत अतिरज लगता है, एक बड़ा नैशनल ऐसा नहीं था, जिसने हमें इन्विटेशन बेजा, कि आप आईए, बात करिए नॉलेज के बारे में, बात करिए इनोवेशन के बारे में, कभी नहीं बुलाया, क्योंकि वो जानते हैं, हम बात करेंगे, bottom of the pyramid, हम बात करेंगे, mobilizing, poor people, हम बात नहीं करेंगे, top of the pyramid, we will not talk about, and we will not be able to give them any ads, I have no ad to give, because I don't sign any budget, but that's how practical things work in life, बाई, आप World Economic Forum देखिए, ओके, 2024 के election को आप कैसे देख रहे हैं, बहुत चलेंजिंग है, इंडिया के बारे में, बहुत कठीन है, क्योंकि उसके लिए बहुत सारे पैसे चाहिए, बहुत सारे fresh विचार चाहिए, अलग-अलब पार्टियों का alliance चाहिए, और अच्छे candidate चाहिए, और नया narrative चाहिए, एक तरह से बहुत कठीन है, दूसरी तरफ से बहुत सिधा है, सिधा इसलिए कि आप अब अब alliance कर दीजिए, और ऐसा decide करिए कि 300-400 candidates would be one-to-one against BJP, BJP के पास 34% vote है, 38% vote है, 40% vote है, remaining 60 आपके पास है, अगर वो remaining 60 पाँच parties में divide हो जाते हैं, तो आप हार जाएंगे, अगर remaining 60 एक ही लोग को मिलना है, तो आप जीच जाएंगे, आपको लगता है कि विपक्षी एक्ता आप आसान होगी, वो तो विपक्षी लोगों को बैठ के सोचना है, नि बयान आये, मम्जा मनजी का बयान आया, बयान आया है, लेकिन जब sacrifice का समय आएगा, तब बात बनेगी, कौन sacrifice देता है, कौन कहता है कि ठीक है मैं थोड़ी कम सीट लूँगा, लेकिन मैं देश को आगे बढ़ाऊंगा, आपने समय निकाला, डीवी डायलॉग के लिए आपका बहुत शुक्रिया, और राहूल गांजी की अमेरिका यात्रा के लिए, और आप लोगों को इंडिन ओवर्सीज को आप लोगों को इंडिन अंग्रेस को बहुत शुब कामना है हमाई तरफ से, नमस्कार.